Hello class 3, hope all of you are fine. Today we are going to understand conversions, hours and minutes. So let's start.
Students हम जब भी आर को मिनट्स में कन्वर्ट करते हैं तो हम करेंगे मल्टीप्लाई 60 because हमें पता है one hour is equal to 60 minutes. One hour में कितने मिनट्स होते हैं? 60। ठीक है, तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। Like is first example is five hours is equal to dash minutes. जब आपको इस तरह से कन्वर्ट करने के लिए आएगा तो स्टूडेंट आप किस तरह से करोगे? फर्स्ट आप राइट डाउन करो one hour is equal to sixty minutes. ये तो आपको पता है कि एक घंटे में 60 मिनट्स होते हैं। तो five hours is equal to student अब आप क्या करोगे, 60 मल्टीप्लाइड बाय 5। ठीक है, आप इन्हें मल्टीप्लाई कर दोगे। स्टूडेंट ये आपने करके देखना है। देखो 60 मल्टीप्लाइड बाय 5 कितना होता है, 300 मिनट्स। ठीक है, ये आप रफ वर्क भी कर सकते हो। ओके, और स्टूडेंट ये आपने जरूर करना है, डायरेक्ट नहीं करना है। ओके, नाउ स्टूडेंट अगर यहाँ पर six hours is equal to dash minutes, अगर सिक्स आवर्स होते तो आप क्या करते, सिक्स आवर्स को आपने कैसे करना था फिर, सिक्सटी इंटू सिक्स। ठीक है, तो जब आप सिक्सटी इंटू सिक्स करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री सिक्सटी मिनट्स। ठीक है, यहाँ पर कोई भी कितने भी आवर्स होंगे, जब उन्होंने उनको आपने मिनट्स में करना है तो आपने मल्टीप्लाई करना है सिक्सटी से। ठीक है स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पर आपको सेकंड क्वेश्चन दिया है, I studied for two and half hours, how many minutes did I study. तो स्टूडेंट इसका मतलब क्या है कि आपको क्या पूछा गया, two and half hours is equal to dash minutes. तो स्टूडेंट आप पहले क्या लिखोगे, one hour is equal to sixty minutes. Now first आप करोगे टू आवर्स। ठीक है, टू आवर्स करो, two hours is equal to, तो आप क्या करोगे sixty multiplied by two. Sixty को आप जब मल्टीप्लाई करोगे टू से तो क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स। ये आप रफ वर्क पे करके देख सकते हो। ठीक है, कितने मिनट्स आ गए, वन हंड्रेड ट्वेंटी। स्टूडेंट अब हमारे पास हाफ, अब हम निकालेंगे हाफ आवर। तो हाफ आवर यहाँ पे लिख दिया हमने is equal to thirty minutes. Half hour का मतलब क्या है, थर्टी मिनट्स। ठीक है, हाफ आवर है आधा, आधा घंटा, तो उसमें कितने होते हैं, थर्टी मिनट्स। तो स्टूडेंट हम यहाँ पर क्या कर देंगे, two and half hours is equal to one hundred twenty plus thirty, ठीक है, is equal to one hundred fifty minutes. Student यहाँ पे आपने ध्यान रखना कि half hour is equal to thirty minutes कैसे हुआ, क्योंकि हमने हाफ आवर को क्या कर दिया ऑफ सिक्सटी मिनट्स। ठीक है, हमने इसे डिवाइड कर दिया सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू। ये आपने फ्रैक्शन में पढ़ा है ना कि हम किस तरह से करते हैं। अब जब आप सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू करोगे तो क्या आ जाएगा, थर्टी मिनट्स। आपने ध्यान रखना कि हाफ आवर में कितने होते हैं, थर्टी मिनट्स, और वन आवर में कितने होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। ठीक है, और स्टूडेंट यहाँ पर हम इन्हें ऐड कर दिया तो आपके आगे वन हंड्रेड फिफ्टी मिनट्स। अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन आते तो आपने इन्हें वन बाय वन निकालना है। ओके, Now student next one is example three, four hours thirty five minutes is equal to dash minutes. तो one hour is equal to sixty minutes. Now student पहले हम निकालेंगे आवर्स को, मिनट्स तो हमारे पास दिए गए हैं, but hours, four hours is equal to हम क्या करेंगे अब सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाय फोर। तो सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाय फोर कितना हो गया, two hundred forty minutes. Okay, now but student यहाँ पर क्या पूछा गया है, फोर आवर्स थर्टी फाइव मिनट्स। जो भी आपके पास मिनट्स हैं, अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन आता है तो उसे आप करोगे ऐड। जिस टाइम हमने यहाँ पर ऐड किया उसी तरह से आप यहाँ पर भी इन्हें ऐड कर दोगे। 240 प्लस 35, जो भी आपके पास यहाँ मिनट्स आए हैं उनको आप ऐड करोगे तो कितना आ गया, 275 मिनट्स। ओके स्टूडेंट, आपने इस तरह से ये क्वेश्चंस करने हैं। Student example four, 450 minutes is equal to dash hours. अब हमने मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करना है तो हम कैसे करेंगे, आवर्स इंटू, हमें पता है कि जब हम आवर्स को मिनट में करते हैं तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, बट जब हम मिनट से आवर्स को कन्वर्ट करेंगे तो हम डिवीजन करेंगे, डिवाइड करेंगे 60 को। तो 60 minutes is equal to one hour. हमें पता है कि 60 मिनट्स कितने आवर्स में होते हैं, 1। Now student 450 minutes is equal to, अब आप इसे डिवाइड कर दोगे तो यहाँ क्या है 450 डिवाइड 60, ठीक है, आपने इसे डिवाइड करना है। बट स्टूडेंट आपको उसके लिए 6 का टेबल आना चाहिए। देखो हमने 6 का टेबल यहाँ पर लिखा है, ठीक है स्टूडेंट, 6 का टेबल 60 की तरह ही अगर आप 0 लगा दोगे तो यहाँ पर देखो 60 इंटू वन सिक्सटी, ठीक है, ये आप पहले 6 का टेबल लिखोगे और फिर आप देखना कि यहाँ पर जब आप 0 लगाओगे तो इनके आगे 0 लग जाएगी। ये कौन सा टेबल हो गया, 60। नाउ स्टूडेंट जब आपने 60 का टेबल कर लिया है तो अब हम क्या करेंगे, देखो 450 आपने इस तरह से डिवीजन का ड्रॉ कर लिया, 450 डिवाइडेड बाय 60। तो स्टूडेंट देखो यहाँ पर 60, 450 कहीं आपको दिखाई दे रहा है नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या है 480, 80 तो आपका ज्यादा हो जाएगा, ये हम नहीं लिख सकते, तो हम क्या लिखेंगे छोटी टर्म। तो यहाँ पर क्या है 420, 60 into seven is equal to 420, तो हमने लिख दिया 67 जा कितने हैं 420। स्टूडेंट इसे सब्ट्रैक्ट कर दो, 0, 5 माइनस टू थ्री, तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या आ गया 30 और यहाँ आ गया 7। स्टूडेंट्स अब आपने ध्यान रखना है जो भी आपका क्वोशेंट होता है वो आपके आवर्स हैं, ठीक है, वो आपके आवर्स हैं, और जो आपका रिमाइंडर आया है यहाँ पर है 30, वो होंगे मिनट्स, ठीक है, ये है आवर्स और ये है मिनट्स। तो यहाँ स्टूडेंट यहाँ पे आवर्स कितने हैं, 7 आवर्स 30 मिनट्स। ओके स्टूडेंट इस तरह के क्वेश्चंस जब आप मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करते हो तो आप इस तरह से करते हो। ओके स्टूडेंट्स अब आप करोगे activity four convert into minutes. Student ये आवर्स दिए गए हैं आपको, ये आपने मिनट्स में कन्वर्ट करने हैं, ठीक है। Nine hours, nine into sixty is equal to, ठीक है, seven hours, sixty into seven, same sixteen hours, sixty into sixty, ठीक है। टू आवर्स, पहले आप टू आवर्स को निकालोगे, टू इंटू सिक्सटी जो भी आएगा उसे आप ऐड कर दोगे, plus forty five, same plus fifteen, इसी तरह से। और स्टूडेंट इसे आप इसी तरह से निकालोगे जिस तरह से मैंने आपको टू एंड हाफ आवर्स का बताया था। पहले आप फोर आवर्स निकालोगे और हाफ आवर्स का आपको पता है कितने होते हैं, थर्टी मिनट्स, उन्हें आप ऐड कर दोगे, ठीक है। स्टूडेंट इसी तरह से अपने आपने ये सारे का सारा क्वेश्चन नंबर वन अपनी नोटबुक पर करना है। Next student question number two, three, four, five ये आप अपने आप करोगे। मैं अभी आपको क्वेश्चन नंबर फोर करके बताऊंगी। जो बाकी के हैं टू, थ्री, फाइव ये आप अपने आप करोगे, आपने स्टेटमेंट भी लिखनी है। स्टूडेंट आप डायरेक्ट स्टेटमेंट लिख सकते हो, ओके, और इन्हें फिर सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। लाइक इस देखो question number four, Amit travelled from Delhi to Agra by a car. Student Amit ने ट्रेवल किया दिल्ली टू आगरा किसमें, कार में, तो उसने कितने मिनट्स लिए, he took 245 minutes to reach, ठीक है, उसने कितने मिनट्स लिए, 245। Now Ratna travel the same distance by train. अब रत्ना ने भी ट्रेवल किया पर उसने किसमें किया, ट्रेन में, तो she took three hours fifteen minutes to reach Agra. उसने कितना टाइम लिया, थ्री आवर्स फिफ्टीन, फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है। हु ट्रेवल्ड फास्टर, हमें बताना है कि सबसे ज्यादा फास्ट किसने ट्रेवल किया। तो स्टूडेंट आपने किस तरह से स्टेटमेंट बनानी है। स्टूडेंट्स आप लिखोगे, देखो question number four, Amit took time by a car, ठीक है, अमित ने कितना टाइम लिया, 245 minutes. Ratna took time by train, उसने लिया थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स। स्टूडेंट हमें ये निकालना है, तो हम कैसे निकालेंगे, थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स हम इस तरह लिखेंगे। फर्स्ट आपको पता है वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी। नाउ थ्री आवर्स में कितने होंगे फिर, सिक्सटी इंटू थ्री, तो कितने आ गए, one hundred eighty minutes. Okay, now student जो हमारे पास मिनट्स दिए गए हैं फिफ्टीन मिनट्स, उन्हें हम ऐड कर देंगे, तो थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स क्या बन जाएगा, वन हंड्रेड एटीन प्लस फिफ्टीन, तो ये कितना आ गया, वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव मिनट्स। तो स्टूडेंट्स किसने सबसे ज्यादा फास्ट किया ट्रेवल, बिकॉज आपके जो मिनट्स की रत्ना ने किया है वो कम है, तो वो क्या है, फास्ट। रत्ना ट्रेवल्ड फास्टर, रत्ना ने सबसे ज्यादा ट्रेवल फास्ट किया, कितने मिनट्स में, 195। ओके, तो स्टूडेंट आपने इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चंस भी करने हैं, और अगर आपको किसी में प्रॉब्लम आती है तो हम ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करेंगे। ओके, और आप मुझे ऑडियो भी सेंड कर सकते हो कि आपको ये क्वेश्चन समझ नहीं आया है, ठीक है। Thank you.